नमस्ते, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dalacin C 300 mg capsule के बारे में कि ये कैप्सूल क्या है, ये किस काम आता है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने से क्या फ़ायदा मिलता है और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो अगर आप इन सभी जानकारियों को अच्छे से जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Dalacin C 300 mg tablet एक तरह की antibiotic दवाई है जो कि हमारी बॉडी को bacteria से लड़ने में हेल्प करती है। ये कई तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काम आती है। यह दवाई lungs, throat, skin, soft tissues, bones, joint और दांतों के इन्फेक्शन को ठीक करती है। इसके अलावा यह दवाई pneumonia को भी ठीक करती है। इस दवाई का असर आपकी बॉडी में लेट से होता है, इसलिए इसे जल्दी लेना बंद ना करें ताकि आपको इस कैप्सूल के बेनिफिट सही से मिलें। अगर आप इसे जल्दी लेना बंद करते हो तो आपका इन्फेक्शन बढ़ सकता है। यह दवाई आप खाने के साथ और उसके बिना भी ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसे हर दिन एक ही टाइम पर लें। इसकी डोज और ड्यूरेशन आपको आपका डॉक्टर ही बताएगा। आपको इस दवाई का कोर्स पूरा खत्म करना है, बीच में इसे नहीं छोड़ना है। अगर आप इस दवाई को लेना बीच में बंद कर देते हो तो इससे आपका इन्फेक्शन बढ़ सकता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द होना, जी में चलना, उल्टी आना, डायरिया होना, ये सब साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। वैसे तो ये साइड इफ़ेक्ट माइल्ड होते हैं, पर अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा परेशान करते हैं या फिर आपकी दवाई के ट्रीटमेंट के बाद भी नहीं जाते हैं तो इसके बारे में डॉक्टर से बात करें। अब बात करते हैं इसको लेते टाइम क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर आपको लीवर या किडनी की कोई प्रॉब्लम है तो आप यह कैप्सूल अपने डॉक्टर से पूछ कर ही लें। अगर आपके इंटेस्टाइन्स में कोई प्रॉब्लम है या फिर आपको एंटीबायोटिक्स लेने से डायरिया होता है तो आप यह दवाई लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। इसकी 10 कैप्सूल की एक स्ट्रिप आपको दो सौ तीस रुपये से लेकर दो सौ नब्बे रुपये तक मिल सकती है। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.